नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की। इस संपादकीय के साथ जिसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से, और यह संपादकीय जिसका शीर्षक है डेंजरस सजेशन, यह जीएस पेपर टू में शामिल विषय सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप और उनके अभिकल्पन तथा कार्यान्वयन के कारण उत्पन्न विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के इंटरनल वर्किंग ग्रुप का सुझाव। अब हमें यह पता है कि आरबीआई ने इस साल के जून महीने में सेंट्रल बोर्ड के निदेशक पी के मोहंती की अध्यक्षता में एक पांच सदस्यीय आंतरिक कार्य समूह या इंटरनल वर्किंग ग्रुप का गठन किया था और इसके गठन का उद्देश्य था कि भारतीय निजी क्षेत्र के जो बैंक हैं उन बैंकों के लिए वर्तमान में जो स्वामित्व दिशा निर्देश है उन दिशा निर्देशों की समीक्षा करना। तो इस इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने उन दिशा निर्देशों की समीक्षा की और हाल ही में आरबीआई को अपनी रिपोर्ट सबमिट की। आइए अब हम यह देखते हैं कि इंटरनल वर्किंग ग्रुप के द्वारा जो रिपोर्ट सौंपी गई है आरबीआई को, उसमें इस वर्किंग ग्रुप के द्वारा क्या महत्वपूर्ण सुझाव दिए गए हैं। जो पहला सुझाव दिया गया है वह सुझाव संबंधित है निजी बैंकों में प्रमोटरों मतलब उनके संस्थापकों और नॉन प्रमोटरों मतलब सामान्य शेयर धारकों की हिस्सेदारी की ऊपरी सीमा से। तो प्रस्ताव में यह बात कही गई है कि निजी बैंक में जो प्रमोटर हैं उन प्रमोटरों की हिस्सेदारी को जो वर्तमान में पंद्रह फीसदी की ऊपरी सीमा तक है उसको बढ़ाकर छब्बीस फीसदी किया जाए और यह जो सीमा का विस्तार किया जाएगा इसके लिए पंद्रह साल की अवधि निश्चित की गई है। वहीं जो नॉन प्रमोटर हैं उनके लिए हिस्सेदारी की ऊपरी सीमा की बात की गई है कहां तक, पंद्रह प्रतिशत तक की, जो वर्तमान में दस प्रतिशत है। सुझाव में यह बात भी कही गई है कि पांच साल की लॉक इन पीरियड के बाद किसी भी समय होल्डिंग को छब्बीस प्रतिशत से नीचे लाने का विकल्प प्रमोटर चुन सकते हैं। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि यह लॉक इन पीरियड क्या होता है। लॉक इन पीरियड का मतलब यहां पर यह है कि एक ऐसी अवधि जिसमें निवेशक अपने निवेश को बेच नहीं सकता है। अगला प्रस्ताव है बड़े कॉरपोरेट या औद्योगिक घरानों को बैंक खोलने के लिए आमंत्रित करने का। इसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि बैंकों के प्रमोटर के रूप में बड़े कॉरपोरेट या औद्योगिक घरानों को भी शामिल किया जाना चाहिए और इसके लिए जो बैंकिंग विनियमन अधिनियम है उसमें संशोधन करने का सुझाव इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने दिया है।
इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने वैसे एनबीएफसी जिनका आकार पचास हजार करोड़ रुपए या उससे ज्यादा है, मतलब जिनकी परिसंपत्ति पचास हजार करोड़ रुपए या उससे ज्यादा है, उनको भी बैंकों में तब्दील करने का सुझाव दिया गया है। लेकिन उसके लिए शर्त यहां पर यह रखी गई है कि ये वैसे एनबीएफसी होने चाहिए जो लगातार 10 साल से सही कार्य कर रहे हैं। तो वैसे कौन-कौन से एनबीएफसी बैंक में तब्दील हो सकते हैं? तो देखिए कि प्राइवेट सेक्टर के अंतर्गत जहां चित्र में ये सारे बैंक हैं, इनमें यह योग्यता है कि यह बैंक में तब्दील हो सकते हैं अगर इंटरनल वर्किंग ग्रुप के सुझाव को मान लिया जाता है। अगर पब्लिक एनबीएफसी की बात करें तो उसके अंतर्गत power finance corporation, REC limited, LIC housing finance, PNB housing, हुडको, ये बैंक में बदलने की योग्यता रखते हैं। अब हमें यह पता है कि यूनिवर्सल बैंक के लिए न्यूनतम शुरुआती पूंजी की आवश्यकता वर्तमान में 500 करोड़ रुपए की है। वहीं अगर small finance bank universal bank के रूप में अपने आप को परिवर्तित करना चाहता है तो उसके लिए न्यूनतम शुरुआती पूंजी की जो आवश्यकता है वह कितने की है? वह है 200 करोड़ रुपए की है। इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने यह सुझाव दिया है कि यूनिवर्सल बैंकों के लिए न्यूनतम शुरुआती पूंजी की जो वर्तमान आवश्यकता 500 करोड़ रुपए की है उसको बढ़ाकर 1000 करोड़ रुपए किया जाए और स्मॉल फाइनेंस बैंकों के लिए जो न्यूनतम शुरुआती पूंजी की आवश्यकता 200 करोड़ रुपए की है उसको भी बढ़ाकर 300 करोड़ रुपए किया जाए। अब अगर बात करें पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक की, तो हमें यह पता है कि पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक में परिवर्तित होने के लिए जो आवश्यक मापदंड है उस आवश्यक मापदंड या मानदंडों के रूप में 5 वर्ष का अनुभव पर्याप्त है। परंतु सुझाव में यह बात कही गई है कि पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक में परिवर्तित होने के लिए आवश्यक मानदंडों के रूप में 3 वर्ष का अनुभव ही पर्याप्त है। और अगर पेमेंट बैंक और small finance bank universal bank में परिवर्तित होना चाहता है तो उनके लिए 2 शर्तें रखी गई है। पहली शर्त तो यहां पर यह है कि उनके पूंजी का आकार 6 वर्ष के भीतर जो सार्वभौमिक बैंक की शुरुआत करने के लिए न्यूनतम आवश्यक पूंजी होती है उतना उनके पास होना चाहिए। या जो दूसरी शर्त वह यह है कि उनके परिचालन का 10 वर्ष पूरा हो चुका हो। तो दोनों में से जिन शर्तों को स्मॉल फाइनेंस बैंक और पेमेंट बैंक पूरा करते हो तो फिर उनको सार्वभौमिक बैंक में परिवर्तित करने का सुझाव इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने दिया है। अब हम बात करते हैं NOFHC का, मतलब non operative financial holding company की। तो सुझाव में यह बात कही गई है कि non operative financial holding company को सार्वभौमिक बैंकों के लिए जो लाइसेंस जारी किया जाता है तो उसमें इनको वरीयता दी जानी चाहिए। अब अगर हम बात करें non operative financial holding company की, तो यह एक प्रकार की नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी होती है 2014 ईस्वी में आरबीआई द्वारा एनबीएफसी के इस रूप को सामने लाया गया और एनबीएफसी के इस रूप को नया बैंक स्थापित करने की अनुमति दी गई है। अब आरबीआई के इस इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने जो प्रस्ताव रखे हैं उस पर यह संभावना है कि 15 जनवरी 2021 तक उस पर कार्य किया जाएगा। परंतु इस वर्किंग ग्रुप के द्वारा जो सुझाव दिए गए हैं, इन सुझावों ने कुछ विशेषज्ञों के आपत्ति को भी आमंत्रित किया है। और आपत्ति आमंत्रित करने का सबसे बड़ा कारण यहां पर क्या है, वह है कि निजी कंपनियों को बैंक का लाइसेंस देना। मतलब यह कि निजी कंपनियों को बैंक का लाइसेंस देना यह कितना सही है और कितना गलत है। और इसमें दो प्रमुख विशेषज्ञ हैं, एक आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन और दूसरे पूर्व डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य। इन दोनों ने निजी कंपनियों को बैंक का लाइसेंस देने के इस प्रस्ताव का विरोध किया है। इन्होंने यह बात कही है कि यह जो विशेषज्ञों की समिति थी, इन विशेषज्ञों की समिति में सिर्फ एक ने इस प्रस्ताव पर अपनी मुहर दी थी, जबकि जो अन्य विशेषज्ञ थे उन विशेषज्ञों के द्वारा इन प्रस्तावों पर हरी झंडी नहीं दिखाई गई थी। और इन दोनों अर्थशास्त्रियों का यह मानना है कि अगर बैंकिंग सेक्टर में कॉरपोरेट्स का प्रवेश होता है तो फिर कनेक्टेड लेंडिंग की समस्या प्रारंभ हो जाएगी। अगर हम बात करें कि कनेक्टेड लेंडिंग का अर्थ यहां पर क्या है, तो कनेक्टेड लेंडिंग का अर्थ यहां पर यह है कि बैंक का मालिक अपनी ही कंपनियों को आसान शर्तों पर लोन देगा। तो मतलब यहां पर यह है कि एक ऐसा बैंक होगा जिस बैंक को एक सेठ के द्वारा स्थापित किया जाएगा, इसमें आम लोगों की जमा पूंजी होगी और फिर यह सेठ क्या करेगा कि आम लोगों की इस जमा पूंजी का उपयोग सेठ अपनी कंपनी के वित्तीय आवश्यकता की पूर्ति में करेगा। तो इससे यह आशंका है कि फिर वित्तीय और राजनीतिक सत्ता इन दोनों की सांठगांठ होगी, वित्तीय और राजनीतिक सत्ता का केंद्रीकरण है वह बढ़ता चला जाएगा और भविष्य में फिर देश एक आर्थिक संकट का सामना करेगा। अब देखिए कि जब से यह प्रस्ताव आया है, बहुत सारे कॉर्पोरेट सेक्टर से संबंधित जो लोग हैं उनको यह आस जगी है कि उनको अब नए बैंकों को खोलने के लाइसेंस प्राप्त होंगे। और हमें यह पता है कि उन्नीस सौ उनहत्तर और 1980 ईस्वी में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। 1991 में जब नई आर्थिक नीति को स्वीकार किया गया था तो फिर बैंकिंग क्षेत्रों में भी सुधार के लिए नरसिम्हन समिति का गठन किया गया था और नरसिम्हन समिति की सिफारिशों के आधार पर निजी क्षेत्रों को बैंक खोलने के लिए आमंत्रित किया गया, उन्हें लाइसेंस दिया गया। और तब से ही कई कॉर्पोरेट जो क्षेत्र हैं वो बैंक खोलने का सपना देख रहे हैं। और पिछले कुछ सालों की अगर हम बात करें तो एनबीएफसी की संख्या लगातार बढ़ रही है। आरबीआई के इंटरनल वर्किंग ग्रुप का यह प्रस्ताव कि कॉर्पोरेट घरानों को बैंक खोलने के लिए आमंत्रित किया जाना चाहिए, तो फिर यह प्रस्ताव कई आर्थिक विश्लेषकों को अमेरिका की 2007-8 की मंदी की याद दिलाता है।
वह इसलिए क्योंकि 2007-8 ईस्वी में अमेरिका में जो मंदी आई थी उसका कारण था वित्तीय संस्थानों का असफल होना। और ये जो वित्तीय संस्थान जो असफल हुए थे उसमें ज्यादातर कॉरपोरेट घरानों से संबंधित वित्तीय संस्थान थे। और उसके बाद से कई देशों में कॉरपोरेट कंपनियों के बैंक चलाने पर संदेह व्यक्त किया जा रहा है। और एक सबसे बड़ा उदाहरण देखिए क्या है, इंडोनेशिया का। इंडोनेशिया को अपने कॉरपोरेट बैंकिंग के कारण इंडोनेशिया की जो जीडीपी है उस जीडीपी के एक तिहाई हिस्से के बराबर नुकसान उठाना पड़ा था। प्रस्ताव में या जो निजी क्षेत्रों को बैंक खोलने की बात कही गई है या प्रमोटरों के हिस्सेदारी की ऊपरी सीमा की बात कही गई है, तो वह उतनी चिंता की बात नहीं है जितनी चिंता की बात यह है कि कॉरपोरेट घरानों को बैंक खोलने के लिए आमंत्रित किए जाने का प्रस्ताव। और अगर हम कुछ बैंकों की स्थिति देखें जैसे यस बैंक, पीएमसी बैंक और लक्ष्मी विलास बैंक, तो इनकी माली हालत सही नहीं है और इनकी इसी माली हालत के कारण केंद्रीय बैंक को मतलब आरबीआई को इन्हें अपने अधीन लेना पड़ा है। इन बैंकों के अलावा कुछ ऐसे बैंक भी हैं जिनकी वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं है और यह जो वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं है इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, उनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स का आकार। और ऐसा नहीं है कि केवल ये छोटे बैंक ही इस प्रकार की वित्तीय स्थिति का सामना कर रहे हैं। अगर पब्लिक सेक्टर बैंक की बात करें तो देश का सबसे बड़ा सरकारी कर्जदाता स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, और अगर निजी क्षेत्र की बात करें तो सबसे बड़ा निजी बैंक एचडीएफसी भी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स का सामना कर रहा है। और 2014 ईस्वी से आरबीआई के द्वारा नॉन परफॉर्मिंग एसेट से संबंधित समस्या के समाधान के लिए कई उपाय अपनाए गए हैं, परंतु कई सुधारों को अपनाए जाने के पश्चात भी अभी भी नॉन परफॉर्मिंग एसेट से संबंधित समस्याएं बनी हुई है। और यह बात कि एक सख्त कानून बनाने के बाद इस समस्या का समाधान हो जाएगा, तो आर्थिक विश्लेषकों का यह मानना है कि यह नहीं होगा। क्यों? इसलिए क्योंकि पहले से ही कई ऐसे सख्त कानून मौजूद थे, उसके बावजूद भी वित्तीय अनियमितता का शिकार कई बड़े बैंक हुए हैं। कि यह सही है कि वर्तमान में अर्थव्यवस्था की गति में वृद्धि के लिए अतिरिक्त पूंजी की आवश्यकता है और इस दिशा में बैंकिंग क्षेत्र में निजी क्षेत्र को प्रवेश देना एक महत्वपूर्ण फैसला हो सकता है, परंतु इसके साथ यह भी आवश्यक है कि समय के साथ आरबीआई अपनी निगरानी के तरीके और कार्यप्रणाली में सुधार करे। इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से आरबीआई के द्वारा गठित इंटरनल वर्किंग ग्रुप के द्वारा दिए गए सुझावों पर चर्चा की। उन सुझावों से संबंधित जो चेतावनियां विभिन्न आर्थिक विश्लेषकों के द्वारा सामने लाई जा रही है उस पर भी हमने चर्चा की।
ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि आरबीआई द्वारा गठित हालिया आंतरिक कार्य समूह के द्वारा प्रस्तुत सुझावों की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.